करेंगे जैदीव का तो चले हमसे दूर वाली छोड़ से सामने लक्समान और जब तक के गेंट फिल्ड हो एक रण और इस एक रण की मदा से टीम का खादा खुला और लक्समान ने अपना खादा भी खुला तो सुब काम नहीं लक्समान को तो तो जाने दिया बढ़िया बढ़िया तो बढ़िया गेंगा जैदीव के द्वारा तो बिलकुल पूरा दबाव बना के रखा है किनाथी के बल्ले बाद आप है क्योंकि सभी खिलाड़ी अब दो तेर खिलाड़ी अब जो है कि बिल्कुल घेर के रखा है बलेवाज को और मैं जो कानवा और इस बार निची रहती ही जाने भी आप गेड़ कीपर के कलब सो में तो बढ़िया गेंग वाजी अभी तक जैदीव के द्वारा तो चले जैदीवाल से दूर वाली थोड़ सामने है सेले से बढ़िया तो किनाथी को लगने वाला है पहला जटका और जबकि टीम का स्कूर एक रहने बिना खाता खोले पविलिया ने अब कले भी निलास गिया था सब्सक्राइश ने तो चले जैदीवाल और पिस्टम से बाहर जाती ही गेंदर वाइड का इसारा तो इस अत्रिक्तिकी मदद से अब टीम का स्कूर जाप होचा दो रहन जबकि एक बिगड के नुकसान थे किनाथी तो चले चुरगड की तरफ से अब जैदीवाल सामने है सोरज बढ़िया गेंद नीची रहती ही समझ नहीं पाए सोरज कहीं बल्ला कहीं गेंद तो बढ़िया गेंद बाजिये भी तक ज तो चले जैदीवां से दूर वाली छोड से फोट पिलता है लेकर चूपे इस बार आख की समाथ ही तो पहली ओवर की समाथी के बाद टीम का स्कूर और रन एक विकेड के लुकसान पे किनाथी तो चले हमसे दूर वाली छोड से राइट हम ओगरद विकेट है कि सामने हैं लक्समान कटकी भी गेंड उठाकर खेला है गेंड के नीचे खिलाडी और जब चक्की गेंड फील्ड एक रण दूसरें के लिए निकल रहे हैं दोनों यह बल्लेवाज तो दो रहना इन दो रहना इन दो रहनों कि मदश्याप टीम का स्कूर जाप पोचा चार र खत्रा और यहां पर बाल बाल वाल वचे सूरज तो सुरक्सित अपनी किरीज में तो यह ग्रण की मदश्याप पाचरण एक बिगट के नुक्सान पर थोड़ी सी ताल मेल की कमी नजर जरू आई लक्समान सूरज के बीच अ क्योंकि हर वड़ी अभी नहीं अभी आ इसके पाले सामने सूरज तट्की ही गेन हलके हाथों से खेला और जब तक कि गेन फेल्ड कोई रन नहीं को नुक्सान नहीं तो बढ़िया बल्ले बाजी अभी तक लक्समान और सूरज के द्वारा बढ़िया गेन हलके हाथो से केला उधनी अच्ची छेतर अपर कुल्दीब के द्वारा तो कुल्दी पे अपने छेतरे में जाने माने पिलियर तो सौरज चले एक बार पिर सामने हैं सूरज पटकी ही गेंद और डेट बॉल का इशारत कापी खराब गेंद कोऊंगा मैं सौरज की तो सौरज पट चले एक बार पिर सामने हैं सौरज तो बड़िया कशी भी गेंद भाजी अभी तक चुरगर के द्वारब बड़िया गेंद नीची रहती ही समझ नहीं पाए जाने दिया पिकेर कीपर के गलपसों में पान के रखाय किनाथी के बल्ले बाजों को पटकी हुई गेंड और समझ ने पाए कहीं बल्ला कहीं गेंड और जाने दिया बिकेड की पर के गलपसों में अच्छी गेंड बाजी तो कसी हुई गेंड बाजी कहूंगा मैं जिस तरह से लक्समन और सुरज के बान के रखाय खुला चारन से ओवर किसमा थी जैदीब चले एक बार की रहा लग्साइड की तरह पर लगने दिया प्रैट लाइन पर तो कोई रन नहीं कोई नुक्सान नहीं तो पड़िया गेंड बाजी अभी तक चुरगड के दुवारा अब बढ़िया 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 दीके त तो बढ़िया गेंड बाजी कहूंगा मैं लक्समाट जैसे बल्लेबाज को अभी तक बांद के रखा है उन्होंने चले एक बार फिर जैदीब हलके हलके कदमों से कटकी हुई गेंड हलके आतों से खेला स्टेट की तरह पर जब तक की गेंड फील्ड तो एक रन और इस एक रन की मदद से अप टीम का स्कोर जाप हुचा दस रन तो कि तीसरा ओवर पर गति पर जैदी जैदीब द्वारा तो पहली बार सामना करेंगे अब सूरज जबकि चले हम से दूर वाली छोर से हलके कदमों से बड़ी अगेंड गेंड तो किनादी को लगने वाला ये दूसरा जटका सूरज के रूप में और भी बोश्री सा बलता मिलते भी जैदीब को तो बड़ी अगेंड बाजी अभी तक बांध के रखा है और सहले जो सूरज को चलता किया अगर किनादी को मैं जीतना है तो लक्समान का साथ देना होगा तो चले जैदीब सामने है आजे बड़ी अगेंड नीची रहती हो लिए किस्टम जो थोड़ी सी बाहर तो वाइड का इसारा इस वाइड की मदल से अप टीप का स्कुर्दा पोचा अग्यारा रन जबकि दो लिए दो पिकेट के नुक्सान पर किनादी तो जैदीब चले एक बार फिर सामने है आजै चले जैदीब हलक्याल के कदों से तकी हुए गेंड हलकी आतों से केलाग और गेंड के नीचे उपड़ीप तो बर की समाप्ती तीन ओबर की समाप्ती के बाद अब टीम का स्कोर अ और एंपार का इसारा च्छे रहन है तो पहला चक्का आता हुआ लग्समण के बल्ले से पटकी ही गेन उठाकर खेला है लग्समण की तरफ और जब तक ही गेन फिल्ड एक रहन है दोनों ही बल्ले वाज है तो दो रन पूरे इन दो रनों की मदश से आप टीम का स्कोर्जा पहुचा उन्नीस रन है पर हार करते हैं लग्समण भी पटकी ही गेन और लेकिस्टम कुल जो चोटा तो मैं जो चोटा तो पहला जीवान नान कहूंगा मिलक्समण को अब करी अधर करीम बोल्ड लगने वाले तीसरा जटका अब किनाथी को पर सामने हैं बोपाल बढ़िया गेन उपाकर खेला है गेन को जब तक कि गेन फिल्ड एक रहन है ऐसे एक रहन की मदश से अब तीम का स्कूर्ट आप होचा इस रहन है जब कि ये निवी कटके नुक्सान पर किना थी पसामने लग्समण कट के ही नंहीं कि अलके आथों से फ्लिड और जब तक कर लान और पर शेयं करी मदश से अप टीम का स्कूर्ट आप होचा और जाह इस रहन चार ओबर की तो कोई नहीं कोई नुक्सान नहीं सारव पटकीफी के एंग और चूकेश बार लक्समान तो लगने वाला किनाथी को यह चोचा जटका लक्समान के रूप में तो बहुत मैं तो पूर्पी केट है पर फुर्गण भी जांदी थी इस बात को तो नहीं बाद अलक्समान कास्ता लेंगे सुभम बढ़िया गेन अलकातों से केला तो कोई रन नहीं कोई नुक्सान नहीं तो किनाथी कब महतर फूर्पूर्ण भिगेड गिरता हुआ लक्समान के रूप में तो सौरा बचले एक बार फिर पटकी लिए नुपा कर खेला इस हमें से दूरवाले छोड़ से सामने है सुभम बढ़िया गेन लगने दिया अपनी पैड लाइन पर ओबर किसमाप्ती तो पांच ओबर किसमाप्ती के बाद टीम का स्कोर 24 रन पोटे का पहला टीम के लिए छटो ओब लेकर सामने है बोपाल तो बढ़िया गेन और जाने द लगने वाला का ही गेंद सामने है बोपाल पाट की भी गेन हलके आतों से खेला और जब तक की गेन फिल्ड एक रहना इस एक रहन की मदद से अब टीम का स्कोर जा पहुचा 25 रहना तो चले हलके हलके कदमों से बढ़िया गेंद चूके इस बार और आवट तो लगने वाला है पाट हो जड़का किनाथी को अब बढ़िया गेंद समझ नहीं पाए देवेंदर और जाने दिया पिकेर कीपर के कलबसों में तो जिस तरह से अभी तक दार दार गेंद बाजी नजर आई है चुरगण की टीम से तो वहीं है बल्ले बाजी में अभी तक कोई बल्ले पार कियों तो चले कुल्दीप एक बार फिर अब ऐसा लग रहा है जैसे रनों पर रोग सी लगा दी रन निकालने असंभाव से कर दियों तो चले एक बार फिर अब कुल्दीप हमसे दूरवाली थोड़े सामने है देवेंदर पटके हुए गेंदर समझ नहीं पाए ओबर कि समाप्ती चेविसमाप्ती के बाद टीम का स्कूर पत्तीस आना पाल के लुक्षान पे किनाथी पोपाल अब पाडिया के नहीं वरकर लाइन की केंदी समय नहीं पाए लग निदी अपनी पैट लाइन पे तो पड़िया के इन वाज अभी तक तो तो तैर आप लाज बाद्व को तराजबाल चले एक बार पर फिर प्रटकी की लिए नहीं प्लंप लिए हो दोन नहीं पर निदो रहें वाज तो इन दो रहें बाद और चाहिके नूक्सान पर खिनाथ ही पोपाल अब कोशिस कर रहे हैं तो राजपाल एक बार फिर तो लेकिस्टम से बाहर जाती ही किये तो हुआ है इसारा फुल्टवस गेन और हलके आतों से खेला और अपने बोल और थ्रो में फिल्डिंग की तो बढ़िया छेतर अक्षान अब तुरुगण के द्वारा तो राजपाल चले पट की वी गेन उठाकर खेला है गेन को और जब तक की गेन फिल्ड एक रहन है दूसरे विकेने निकल रहे दो नहीं बलिवाज तो दो रन पूरे तो इन दो रनों की मदद से अप टीम का स्कोर्जा पहुचा तीस रन है पांच विकेन के नुक्सान पे किना थी तो राजपाल चले एक बार पिर सामने है बो पाल चले हलके हलके कदमों से पटकी हुगे नोर जड़ बॉल के सारा खराब गेन कहुंगा मैं राजपाल की सटले हलके कदमों से फुलता से लेकिन कोई फाला नहीं ले पाए और मद दिया दिविकेड कीपर के गलब सो में पटकी हुई गेंद लेकिन ओपिस्टम जदोड़ी सी बाहर जाती हुआइड का इसारा इस वाइड की मदद से अप टीम का स्कुर्जा पोचा एक तीसरा पांच विकेट के नुक्सान पर एम्पार से अन्रोध के खिलाडियों को पीछे कर दे लेकंपार गड़िया गेंद पटकी हुई गेंद या एम्पार का इसारा और आवोट है तो बोपाल को भी वापस जाना होगा तो लगने वाले चट्वा जटका किनाथी को कि वी गेंद ऑफसार की तरफ जगेला है गेंद को और जब तक कि गेंद फिल्ड एक रहना दूसरे निकल रहे हैं दोनों ये बलेवाज तो दो रहन पूरे इन दो रहनों की मदद से अप टीम का स्कोर जा पहुचा ते तीस रहन है जबकि छे भीगेट के नुक्सान पर कि जबकि देवेंदर ने इन दो रहनों से अपना खाता भी खोला तो कुल्दीप चले एक बार फिर सामने है देवेंदर बढ़िया गेंद है अलके आतों से खेला और जब तर कि गेंद फिल्ड कोई रन नहीं कोई नुक्सान नहीं कि जम से आप लाइब टेली कास्ट गर बै यहां बाद हो को नुटीप चले एक बार फिर सामने है अनील तो बढ़िया के लिए समझ ने पाये जाने दिया ठीकेब की पर की कलप सो में तो कुल्दीप चले एक पर फिर हम से दूरुरवाली चोड़ से सामने है अनील जिन को अपना खाता खूलना बागी तटकी ही गें लेके लेकिस्टाम से बाहर जाती वी वाइट का इसारा तो अब ही तक कोई भी बले बाज ऐसा नहीं रने मुस्किल कर दी हो रनों पर रोक सी लगा दी हो इस बार लाकिस्टाम से थोड़ी सी बाहर वाइट का इसारा अगर अतिरिक्त वाले रन ना आए तो मुस्किल कर दिया है अब किनाधी के लिए रन आना पर फिर सामने है आने लग चले एक बार फिर बढ़िया गें लेकिन अने लाकिस्टाम से बाहर जाती हुआ है तो कुल्दी पर चाहां अच्छी गेंद वाजी कर रहे थे अब दिसा ऐसे बटक रहे हैं आपने तब कर रखी दी चुरगड ने इस बार अच्छी गेंद और जाने दिया बिकेट कीपर के कलप सो में तो कहीं पलना कहीं गेंद त तो चले कुल्दीप एक बार पर सामने हैं अनिल है अलिके-अलिके कदमोस है और अगेंद खेला है और गेंद के निचे खिलाडी जबता की गेंद भील्ड तो कैच छोटा तो मैंच छोटा तो हम दोरनों की मदा से टीम कर स्कूरब जा पहुचा और तीस रन जब लीप चल तो लगने वाला एक जड़का किनाथी को सुमीत उठाकर के लाए सुमीत ने और जब तक के लिए एक रण दूसरी के निकल रहे दोने बलिवाज लेकिन चुरगण की जो छेत रक्षन तो कापी चुस्ती भरी छेत रक्षन में है तो इंदोरन से अमना काता भी खोला सुमी तो बाड़ी अगेन लाकिस्टम से बाहर जाती ही गेंद और वाइड का इसारा वाइड की मदा सब टीम का स्कोर एक तालिस रन जबके आठ विकेट के नुक्सान पेकिना थी तो चले एक बार फिर कुल्दीब बड़ी अगेन लगने थी अपनी पैट लाइन पर गेंद और बले का कोई संबर्ग नहीं तो कुल्दीब चले एक बार फिर बड़ी अगेन लेकिन आपिस ठाम से थोड़ी सी बार वाइड का इसारा पिर बड़ी अगेन लपापर खेला है गेंद गो और जब तक कि गेंद फिल्ड एक रन दोसरे न के लिए निकल रहे हैं दोनों ये बलिवाज तो दो रन पूरे तीसरे रन के लिए कॉल आई है तो तीन रन और चौते रन के लिए निकले हैं और चार रन पूरे इन चार रन की मदद से अब टीम का स्कोर जाप होचा ची आलिस रन और इन चले एक बार फिर बड़ी अगेंद पटकी गेंद उठाकर खेला है गेंद को और जाब तक कि गेंद फिल्ड के लिए निकल रहे हैं दोनों ये बलिवाज तो दो रन पूरे इ और तालिस रन है जबकि आड़ बिगेंद नुक्सान पे किना थी तो जहां बिना खादा खोले पविल्यन लोड़ चुके थे बलिवाज तो आप सुमीत है बड़िया बलिवाज ही कहूंगा मैं सुमीत की बड़िया गेंद ऊवर कर लाइन की गेंद थी और लगरी थी अप राजपाल अपने कोटे का दूसरा टीम के लिए अंती मोबर लेकर तो किनाधी को लगने वाला इना हुआ जटका नील के रूप में दासपाल के द्वारा बड़िया गेंद और अटीम विकेट मैदान में और जब तक की गेंद दोसरें के लिए निकल रहे हैं दो नहीं बलिवाज तो दो रन पूरे तीसरें के लिए कॉल किये हैं तो तीन रन पूरे सुरक्सिट अपनी किरीज में तो इन तीन रनों की मतास सब्सक्राइब का स्कूर एक क्या वंड़ान और अन्ती मजोरी मेदान में अन्ती मोबर परगजी पर है पल्ले बाज ने मता दे भाई तौराजपार चले एक बास पीड़ा सामने है इसमित तुर्ट वजगे हैं नफ और नौ लगा इसारा तो स्टेजिय तीम स्कूरपम प्रना थी कि तो कि दिजिंग में का सामने है इसमित बाडिया के पाय समय निपाए और यहापर रहना उटता लाओं होती हो धी किना थी तो कैसी जी के इनबाजी चुरगड की तरफ से बिलकुल पान के रख दिया था किरादी के बलेबादों को